बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सदगुरु महाराज की। सुंदर साथ जी, कार्यक्रम की शुरुआत में ही महात्मा श्री रणजीत जी ने आप सबको संकेत तो दे दिया था। सौ दिवसीय जागनी अभियान अथवा jagni yatra का ये पहला दिन है। सोचिए कि पहले दिन में तो ऊर्जा कितनी होनी चाहिए। धीरे धीरे थक जाते हैं रास्ते में, अलग चीज है। पहले दिन के पहले ही मंच में अगर दो लोगों की आवाज सुनाई पड़े तो सोचिए कि शुरू में ही होपलेस होने की शुरुआत हो जाती है। तो सुंदर साथ उत्साह में रहें, क्योंकि ये तो अभी शुरुआत है। सुंदर साथ से आग्रह है कि अगली बार कहने की आवश्यकता ना पड़े। जितने सुंदर साथ यहाँ बैठे हैं और जो आगे आने वाले हैं, जो अभी देख रहे हैं, जिनके यहाँ हम पहुँचने वाले हैं, वहाँ कहने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए कि सुंदर साथ जी जागनी के अभियान में हम चले हैं, jagni yatra पर निकले हैं, तो जोश दिखाइए, ऐसा कहने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए। अभी से मेंटली प्रिपेयर रहे कि ये जो सौ दिवसीय कार्यक्रम है ये पूरे जोश और पूरे उत्साह के साथ में, पूरी समझदारी, पूरी सेवा भावना और प्रेम के साथ में होनी चाहिए। इसलिए बार बार कहने की आवश्यकता ना पड़े। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सदगुरु महाराज की। देखिए, अभी मैं विषय की शुरुआत में आऊं उससे पहले <clears throat> जयकारा लगाने से और ना लगाने से परमात्मा की हार और जीत नहीं होती है। प्राणनाथ जी का हम जयकारा लगाते हैं तो उनकी जीत होगी और हम नहीं लगाएंगे तो हार होगी, ऐसा नहीं है। लेकिन हम कितने सजग होकर के बैठे हैं, हमारा वाणी चर्चा के प्रति, वाणी गायन के प्रति कितना उत्साह है, कितनी रुचि है, कितना उमंग है, ये पता चलता है। ठीक है, तो इस चीज को आगे ध्यान रखिएगा। अब हम आते हैं आज की चर्चा के प्रसंग में। कलश ग्रंथ है, चूंकि jagni yatra का ये प्रथम मंच है, प्रथम मंच की प्रथम चर्चा है, तो मैंने विचार किया कि जागनी के संदर्भ को लेकर के ही बात की जाए और प्रकरण भी यही निकला है, अभी निकला नहीं निकाला गया है। कलश हिंदुस्तानी का तेईसवां प्रकरण है। प्रकरण का शीर्षक ही है जागनी का प्रकरण। चौपाई सभी सुंदर साथ को याद है, तो सभी सुंदर साथ मिलकर के शुरुआत करेंगे और फिर हम चौपाई के अर्थ और उसकी व्याख्या में आगे बढ़ेंगे।
अब जाग देखो सुख जागनी, ए सुख सुहागिन जोग। तीन लीला चौथी घर की, इन चारों को या में भोग, इन चारों को या में भोग। अब जाग देखो सुख जागनी। Pranam Ji सुंदर साथ जी, प्राणाधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, यह जागनी का प्रकरण आज के दिन के लिए, वर्तमान परिस्थिति के लिए बहुत ही प्रासंगिक है, क्योंकि प्रसंग ऐसा ही चला आ रहा है। अभी पिछले तीन चार दिन पहले ही हमने शरद पूर्णिमा का महोत्सव मनाया। हम उसको रास पूर्णिमा भी कहते हैं ना, हम उसको याद करते हुए जागनी रास की भी बात करते हैं। तो जागनी रास को याद कराने वाली शरद पूर्णिमा का उत्सव भी अभी कुछ दिन पहले ही समाप्त हुआ है, और इसी शरद पूर्णिमा के कार्यक्रम के तुरंत बाद ही ये jagni yatra की शुरुआत हुई है। तो आइए हम समझते हैं कि जागनी का क्या महत्व है, इस जागनी ब्रह्मांड का क्या महत्व है और इसमें हमारी जागृति कैसे होगी। सरल है कि कठिन है? सरल है तो सरल कैसे है, कठिन है तो कठिन कैसे है, अथवा सरलता कितनी है, कठिनता कितनी है, कठिनता है तो फिर उसका समाधान क्या है। इन सभी विषयों पे विचार करते हैं। चौपाई कहती है कि ab jaag dekho sukh jagni, ए सुख किसके योग्य है? ए सुख सुहागिन जोग। जोग मतलब योग्य, कि यह जो सुख है वह सुहागनियों के योग्य है। सुहागिन कौन है? हम ब्रह्म सृष्टियां। एक पतिव्रता स्त्री के लिए सबसे बड़ा आशीर्वाद माना जाता है इस कालमाया के ब्रह्मांड में कि सौभाग्यवती भव या सुहागिन रहो, ये उसके लिए सबसे बड़ा आशीर्वाद माना जाता है। उसके लिए दीर्घायु भव का आशीर्वाद भी इतना महत्वपूर्ण नहीं है, विजयी होने का आशीर्वाद भी इतना महत्वपूर्ण नहीं है। जो कोई भी पतिव्रता स्त्री है उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण कौन है? उसका सुहाग। जैसा कि मैंने पहले ही कहा था कि ये प्रसंग बहुत ही प्रासंगिक है, सामयिक है। अभी आ, दो दिन पहले की बात है, शायद कल या परसों, करवा चौथ कब था?
कल या परसों रहा होगा कल। वह भी क्यों रखा जाता है, महिलाएं क्यों रखती है? अपने पति के लंबे सुहाग के लिए। अब उसका प्रसंग यहां पर कैसे कि इस दुनिया में कोई भी स्त्री चाहे अपने पति के लिए पूरे जीवन भर भूखी रह करके उपवास रख ले, लेकिन वह स्त्री हमेशा के लिए सुहागन नहीं हो सकती है। ये विडंबना है, है ना। और एक पतिव्रता स्त्री के लिए सबसे महत्वपूर्ण उसका पति होता है। सोचिए कि पति हमेशा न रहने पर भी उसको सदा सुहागिन होने का आशीर्वाद मिलना वो कितना महत्वपूर्ण समझती है, या पति के जीवित रहने के लिए वो कितनी प्रार्थना करती है, कितना अपने तरफ से प्रयास प्रयत्न करती है। इसका तात्पर्य यह है कि एक पति के लिए सबसे प्रिय प्रियतम होता है उसका सुहाग, उसका पति। इसी तरह से हमारी आत्मा का प्रियतम है वह प्राणनाथ, वह अक्षरातीत। और वास्तव में सुहागिन तो ब्रह्म सृष्टियां ही है, क्योंकि संसार की सुहागनियां हमेशा सदा सुहागिन नहीं रहती हैं। उनका पति या तो उनको छोड़ करके चला जाता है या फिर पत्नी पति को छोड़ करके चली जाती है। कभी ना कभी उनका सुहाग समाप्त हो जाता है। ब्रह्म सृष्टियों का प्रियतम अक्षरातीत ही अनादि है। हम तारतम की पहली चौपाई में ही बोलते हैं ना, अनादि अक्षरातीत। तो हमारा प्रियतम अनादि है, इस वजह से हम भी अखंड सुहागिन हैं, इसलिए ब्रह्म सृष्टियों को ही सुहागिन कहा जा सकता है। और कह रहे हैं ए सुख सुहागिन योग, ए सुख सुहागिन जोग। जागनी के ब्रह्मांड में जो सुख मिलने वाला है या मिल रहा है अथवा मिलने वाला है आगे भविष्य में, ये सुख केवल ब्रह्म सृष्टियों के लिए है। पहले ऐसा नहीं है कि जीव सृष्टियों को सुख नहीं मिलेगा, लेकिन उनका स्तर अलग होगा। जैसे वाणी कहती है पहले सुख सुहागनी, पीछे सुख संसार। पहले ब्रह्म सृष्टियों को सुख मिलना है और बाद में ब्रह्म सृष्टियों के माध्यम से इस संसार को भी सुख मिलेगा। दोनों का सुख अलग है। जैसे इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं कि ब्रह्म सृष्टियों को दही का अथवा घी का सुख मिलेगा तो जीवों को सिर्फ छाछ का सुख मिलेगा। अच्छा तो लगेगा उनको, लेकिन पौष्टिकता तो उसमें नहीं होगी ना जो होना चाहिए। जीवों के हिसाब से यही सब कुछ है। जैसे एक चींटी है, चींटी के लिए आप एक चम्मच चीनी डाल देंगे तो उसके लिए बहुत हो जाएगा, और हाथी के लिए क्या कहा जाएगा कि ऊंट के मुंह में जीरा हो गया है। तो ब्रह्म सृष्टियों के लिए यदि ब्रह्म सृष्टियों को कहा जाए कि आपको संपूर्ण स्वर्ग वैकुंठ का राज्य दिया जाए, आप मानेंगे? भले ही हम ब्रह्म सृष्टियों वाली स्थिति में अभी नहीं है, मानते तो हैं कि हम ब्रह्म सृष्टि हैं, हमारी वो अवस्था नहीं है, फिर भी आपको कह दिया जाए एक उदाहरण के लिए कि आपका जब, आपकी जब मृत्यु हो जाएगी, आपको कहा जाए कि आपको स्वर्ग की प्राप्ति होगी, आप मानेंगे? आपको कह दिया जाए कि नहीं, सिर्फ स्वर्ग नहीं मिलेगा आपको, स्वर्ग का राजा बना दिया जाएगा, इंद्र की गादी मिलेगी, आप मानेंगे? नहीं मानेंगे। आनंद तो उसमें भी होगा ही ना। सोचे कि दुनिया के लोग स्वर्ग जाने के लिए क्या-क्या नहीं करते हैं। अच्छा, आपको कह दिया जाए कि आपको वैकुंठ का मालिक बना दिया जाए, नहीं, नहीं मानेंगे। सुख तो उसमें भी है। आपको कह दिया जाए कि आपको बेहद की पहली बहिश्त मिलेगी, आप मानेंगे? नहीं। आप क्या कहेंगे, हमें तो परम धाम ही चाहिए। क्यों? क्यों? सामान्य दृष्टि से समझें तो पतिव्रता का लक्षण ही यही है। ये अलग बात है कि स्वर्ग वैकुंठ में जो आनंद है उससे अनंत गुना आनंद परम धाम में है, लेकिन अगर उस, उसको एक तरफ भी रख दिया जाए तो भी कोई पतिव्रता स्त्री अगर उसका पति गरीब भी होगा तो ये कहते हुए अंबानी के पीछे थोड़ी भागेगी कि मेरा पति तो गरीब है और अंबानी अमीर है, मैं उससे शादी कर लूंगी या मेरा संबंध उससे रहेगा, ये तो नहीं कहेंगे ना। तो आप दोनों तरफ से देख लीजिए, लौकिक सुख के भाव से भी देखें अगर, अथवा एक आनंद के भाव से भी देखें तो भी परम धाम में अनंत गुणा आनंद है, और निस्बत के भाव से देखें तब भी हमारा निस्बत उस अक्षरातीत के साथ है जिस अक्षरातीत का दीदार करने के लिए जिन स्वर्ग वैकुंठ की दुनिया वाले कामना करते हैं, उन स्वर्ग वैकुंठ के मालिक नारायण और उसका भी मालिक अक्षर भी दर्शन के लिए आते हैं। वाणी कहती है तो भी घाव न लग गया रे कलेजे, जो एते देखे धनी गुण, कोट ब्रह्मांड जाकी पलथे पैदा, सो चाहे हमारा दर्शन। तो अक्षर ब्रह्म भी अक्षरातीत का दर्शन करने के लिए आते हैं। सोचे कि निस्बत के भाव से भी वह सुख अनंत है। इसीलिए वाणी कहती है कई कोट राज वैकुंठ के न आवे इत के खिन समान। और ये परमधाम की बात नहीं हो रही, ये बात हो रही है इस जागनी ब्रह्मांड की। जागनी ब्रह्मांड को इतना महत्व क्यों दिया गया?
क्यों? क्योंकि परमधाम में जिस आनंद में हम डूबे हुए थे उस आनंद का स्वाद अथवा उस आनंद की लज्जत हम नहीं ले पा रहे थे अनंत काल से। क्योंकि किसी भी चीज का स्वाद कब आता है? एक पेट भरा हुआ व्यक्ति है, उसके सामने छप्पन भोग रख दिया जाए, और एक दो दिन से भूखा व्यक्ति है उसके सामने रूखी सूखी रोटी रख दिया जाए, दोनों में से स्वाद किसको आएगा? हाँ जी, भूखे व्यक्ति को ही आएगा ना। परमधाम में वो भूख ही नहीं थी। परमधाम में अनायास रूप से हमें बिना किसी प्रयास के ही मिलता जा रहा था सब कुछ। प्रेम आनंद में तो हम डूबे ही हुए थे। अब जो जिस आनंद में निरंतर डूब रहा है उसको उसकी कीमत का पता नहीं होता है। इसीलिए ब्रह्म सृष्टियों को उस इश्क की साहेबी की, उस लज्जत की, उस स्वाद की पहचान करानी है कि हमें प्रियतम ने कौन सा स्वाद दिया है, कौन सा आनंद दिया है। इस कारण से हम यहाँ आए ब्रज और रास की लीला के बाद। अब जागनी के ब्रह्मांड में हमें क्या-क्या सुख दिया कि जिस सुख की हमें परमधाम में पहचान नहीं थी वो सुख भी है। ब्रज लीला में हमने जिस सुख का थोड़ा सा रसास्वादन किया वह भी है, और रास में जाकर के जिस आनंद को भोगा हमने, क्योंकि रास किसको कहते हैं? रास का अर्थ ही होता है आनंद, रसो वही सह रासः, आनंद की लीला को। अक्षरातीत के हृदय में जो प्रेम और आनंद का सागर घनीभूत रूप में है, घनीभूत मतलब जमा है, और बाहर जब लीला रूप में व्यक्त होता है तो उसको कहते हैं द्रवीभूत। जैसे एक बर्फ है और एक है पानी। बर्फ पानी का घनीभूत रूप है और पानी बर्फ का द्रवीभूत रूप है। तो प्रियतम अक्षरातीत के हृदय में जो प्रेम का सागर है वह जब लीला रूप में ब्रह्म सृष्टियों को मिलता है अथवा आत्माओं के साथ जो प्रेम की लीला होती है उस लीला को कहते हैं रास की लीला, रास का आनंद। तो ब्रज में हमें आनंद की कुछ झलक मिली, सोचे एक बूंद मिली। रास में ये समझ सकते हैं कि हमें एक घूंट मिली, लेकिन इस जागनी के ब्रह्मांड में हमारे पास ये अधिकार है। मैं नहीं कह रहा हूं कि हमें मिल रहा है, हमारे पास ये अधिकार है कि हम उस इश्क और आनंद के सागर में डूब सकते हैं। कैसे? चितवनी के द्वारा।
ज्ञान दृष्टि से इस वाणी के द्वारा हम डूब सकते हैं और आत्मिक दृष्टि से, व्यवहारिक दृष्टि से हम चितवनी के द्वारा डूब सकते हैं, ध्यान दृष्टि से डूब सकते हैं। तो जागनी के ब्रह्मांड में क्या कह रहे हैं? तीन लीला, चौथी घर की, इन चारों को या में भोग। यहाँ बैठे बैठे हम ब्रज का भी आनंद ले सकते हैं। जैसे हम वाणी पढ़ें तो वाणी में हम कलश वाणी के अंदर गोकुल लीला का वर्णन हमने पढ़ा होगा, पढ़ा है गोकुल लीला का वर्णन, ब्रज की लीला का उसमें बहुत सुंदर ढंग से वर्णन किया है। रास की वाणी पढ़े तो शुरुआत के पांच प्रकरण को छोड़ करके श्री ठकुरानी जी के श्रृंगार से लेकर के आगे तो संपूर्ण योगमाया के ब्रह्मांड में होने वाली लीला का वर्णन है। ठीक है, इसी तरह से श्री देवचंद्र जी के तन से होने वाली लीला का भी यहीं पर हम रसास्वादन ले सकते हैं, उसका आनंद ले सकते हैं। और परम धाम में जो लीला हो रही थी या भविष्य में होगी उसका आनंद भी यहाँ बैठे बैठे ले सकते हैं। देखिए कि श्री जी के द्वारा जब जागनी की लीला चल रही थी तो श्री जी को किस किस रूप में सुंदर साथ को दर्शन होते थे? श्री जी के अंदर कभी ब्रज वाले स्वरूप के रूप में दर्शन होता है तो सुंदर साथ उसमें मुग्ध है कि यही वो स्वरूप है जिसने ब्रज में लीला की थी। कभी रास के स्वरूप में दर्शन होता है तो भी सुंदर साथ मंत्रमुग्ध है। कभी अरब में लीला करने वाले स्वरूप के रूप में दर्शन देते हैं तो अनेक मुसलमानों के तन में आई हुई ब्रह्म सृष्टियां उस स्वरूप पर फिदा हो जाती हैं, समर्पित हो जाती हैं। और जब परम धाम में विराजमान जो स्वरूप है, नूरी स्वरूप के आवेश रूप में जब दर्शन देते हैं <coughs> तो अन्य सुंदर साथ भी उस पर मोहित हो जाते हैं, मंत्रमुग्ध हो जाते हैं, समर्पित हो जाते हैं। इसलिए इस जागनी के ब्रह्मांड में प्रत्येक सुंदर साथ को ये अधिकार तो प्राप्त है, लेकिन अधिकार के साथ में जुड़ा होता है कर्तव्य। कर्तव्य मतलब फर्ज, कि अगर हमें कुछ पाना है तो हमें कुछ गंवाना होगा, कुछ तो देना होगा, कुछ समर्पण करना होगा। जागनी के ब्रह्मांड में समर्पण करना होगा का तात्पर्य क्या है कि ब्रज में और रास में राज्य से प्रेम करना बहुत आसान था, है कि नहीं? कितना आसान कि एक बालक जो कि 11 वर्ष 52 दिन की अवस्था तक रहता है उस तन में, एक बालक सामने दिख रहा है, बहुत ही खूबसूरत है, सुंदर है, उसके नाम के मुताबिक गुण है उसके। उसका नाम क्या है? कृष्ण। कृष्ण का तात्पर्य क्या है? जो सबको अपनी ओर आकर्षित कर ले। यह कर्षयति आकर्षयति स कृष्ण।
जो सबको अपनी ओर आकर्षित कर ले उसको कृष्ण कहते हैं। तो अनायासी वो आकर्षित करने वाला है, सामने है, इतनी मधुर बांसुरी बजाता है, इतनी मीठी प्रेम की लीला करता है। गोपियों के साथ प्रेम की लीला में वह दुनिया की सभी मर्यादाओं को, वैसे तो किसी मर्यादा को उन्होंने तोड़ा नहीं, फिर भी एक लौकिक भाव से भी देखें तो दुनिया की किसी मर्यादा का उन्होंने भान नहीं रखा। तो ऐसे स्वरूप से प्रेम करना बहुत आसान है, जो बहुत सुंदर दिखता है और सामने है उससे प्रेम करना। रास में भी जिससे प्रेम करना था वह किशोर स्वरूप में है। किशोर है कि नहीं? रास का स्वरूप तो किशोर है ना। नूरी तन है, अत्यंत सुंदर है, सामने दिख रहा है, उससे प्रेम करना भी और आसान है। लेकिन इस जागनी के ब्रह्मांड में राज्य का आवेश स्वरूप किन दो तनों में आया है? कौन कौन से दो तन में आया है? जागनी के ब्रह्मांड में पहले देवचंद्र जी के तन में आए और दूसरे श्री मिहिर राज जी के तन में। प्राणनाथ जी तो तन नहीं है ना, प्राणनाथ जी तो राज जी ही है। तो देवचंद्र जी के और मिहिर राज जी के तन में आए, उस समय भी सुंदर साथ को मुश्किल थी, ब्रज और रास से मुश्किल। मुश्किल क्यों कि सोचिए, जब देवचंद्र जी के तन से जागनी हो रही थी, इंद्रावती जी की जब जागनी हुई, मिहिर राज जी की उम्र जब 12 वर्ष 2 महीना और 10 दिन की थी, तो देवचंद्र जी की उम्र कितनी रही होगी उस समय? लगभग 55 साल के आसपास तो रहे होंगे, 50 साल से ऊपर ही रहे होंगे। अब सोचिए कि ब्रज में गोपियां जब जितनी भी ब्रह्म सृष्टियां थी वो गोपियों के तन में है। गोपियों को एक बालक से प्रेम करना आसान था। रास में सभी नूरी तन में है, कृष्ण जी भी नूरी तन में, उसको भी प्रेम करना आसान था। अब सोचिए कि इंद्रावती जी की आत्मा मिहिर राज के एक पुरुष तन में, एक बालक के तन में आई है, और राज जी का आवेश देवचंद्र जी के तन में है, वो अधेड़ अवस्था में है, 50 55 60 साल की अवस्था है। एक बालक एक अधेड़ अवस्था में अथवा वृद्ध तन में विराजमान राज्य को स्वयं के अंदर अंगना भाव लेकर के, प्रियतमा का भाव लेकर के, और सामने वाले के अंदर राज्य विराजमान है, उनको लोग चौथे और पांचवें दिन की लीला में भले ही वृद्ध तन थे, लेकिन सामने तो थे, यहां तो हमारे सामने ही नहीं है। अब हमें मुश्किल क्या है कि हमारे अंतरात्मा में देखना है, और ये सबसे बड़ा काम लग रहा है हमें, सबसे मुश्किल काम लग रहा है। बाहर की आंखें बंद करनी है, बाहर के उजाले से हमें अंदर के उजाले की तरफ बढ़ना है। लेकिन हम जब आंख बंद करते हैं तो उजाला दिखता नहीं, अंधेरा ही अंधेरा दिखता है। तब हम हो जाते हैं निराश कि हमें तो कुछ नहीं दिखता है। अब हम समर्पित हो तो किसके प्रति, समर्पण करें तो किसके प्रति करें, प्रेम राज्य से व्यक्त करें तो कैसे करें, ये सबसे मुश्किल काम है। अब सोचिए कि जैसे एक डायरेक्टर है, वो कहते हैं कि सबसे मुश्किल काम सबसे अच्छे कलाकार को देता है, है ना। अब राज जी ने हमें वो काम दिया, इसका मतलब है कि या तो हम अच्छे कलाकार हैं, बहुत अच्छे कलाकार हैं, या फिर हमारी परीक्षा हो रही है कि कितने अच्छे कलाकार हैं। दो बातें हो सकती है, या हमारे लिए देखना है कि हम कितने अच्छे हैं, या फिर हम वाकई में अच्छे हैं, लेकिन दोनों में परीक्षा हमारी है। तो जागनी के ब्रह्मांड में एक अवसर मिला कि हमें यहाँ पर बैठे बैठे परम धाम के 25 पक्ष का आनंद मिल सकता है, ब्रज की लीला का, रास की लीला का आनंद मिल सकता है। ये हमें अवसर है, लेकिन साथ में शर्त यह है कि आपको और कुछ नहीं करना है। करना क्या है? शरीर भाव से उठना है। जागनी रास उसको कहते हैं। योग माया के रास में भी तो यही हुआ था ना। क्या हुआ था? सत, सातसी, राजसी, तामसी सखी तीनों कैसे मिली थी? शरीर छोड़ के, है ना। यहां भी हमें शरीर छोड़ के मिलना है। वहां तन को ही छोड़ के योग माया में पहुंची, यहां तन भाव छोड़ना है। वहां देह छोड़ना था, यहां देह भाव छोड़ना है। वहां शरीर छोड़ा, यहां शरीर भाव से ऊपर उठना। यह कैसे संभव है? विवेक दृष्टि से और चितवनी के द्वारा। तो हमें मौका भी है और शर्त भी साथ में रखी गई है। तो ये जो जागनी का ब्रह्मांड है, अब उस देह भाव को छोड़ने के लिए आवश्यकता क्या है? देह भाव से ऊपर उठना है, शरीर भाव से, तो जरूरत क्या है? सिर्फ बौद्धिक दृष्टि से तारतम्य ज्ञान लेकर के हम ब्रह्म सृष्टि हैं ऐसा कहने से शरीर भाव नहीं छूटेगा, क्योंकि हमारा शरीर भाव केवल इतने तक सीमित नहीं है। शरीर भाव ये 5 फुट अथवा 6-7 फुट तक के शरीर तक सीमित नहीं है। हमारा शरीर भाव इस शरीर तक, इस शरीर के माता पिता तक, अथवा पति पत्नी, बेटे बेटी, मित्र मित्राणियां, सगे संबंधी, रिश्तेदार, गांव, देश, काल, समाज, संप्रदाय, जाति, वर्ण, भाषा, सब में हमारा शरीर भाव है। जब हम बाहर से जो फैले हुए हैं ना हम शरीर भाव से, वो सिमटते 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 जब हम अंदर आएंगे तो हमारी शक्ति उतनी ही केंद्रित होगी। हमारा जो शरीर है, हमारा जो, हमारी जो शक्ति है वो अभी फैली हुई है। अब जब हम जितना एकत्रित होंगे, जैसे इसको कैसे घटाने हैं प्रैक्टिकली, कि हमें पहले तो सुंदर साथ में क्या है, एक प्रांतवाद की भावना है कि हम इस प्रांत के हैं, हम इस जाति के, इस वर्ण के हैं।
इन सभी भावना से मुक्त होते होते, क्योंकि जैसे जब आपने सुना होगा, अब आपने वाणी पढ़ी होगी, बीतक पढ़ी होगी या चर्चा सुनी होगी, चाहे पूज्य सरकार श्री की हो या स्वामी जी की चर्चा सुनी हो, तो जब जब भी हम ये बात सुनते थे कि भेष भाषा जिन रच्यो रच्यो मायने असल, अथवा जुदे जुदे नाम गावही जुदे जुदे भेष अनेक, अथवा जब हम साधुओं की वाणी सुनते थे कि जात न पूछो साधु की पूछ लीजिए ज्ञान, तो हम सोचते थे कि इससे क्या ही नुकसान होता होगा। तो नुकसान ये होता है कि जब हम किसी को शरीर भाव से देख रहे हैं, इसका मतलब है कि हमारी दृष्टि अभी शरीर तक सीमित है, तो वो अंदर की तरफ कैसे जाएगी। जब हम चितवनी करते हैं तो कौन सी सुरता जाती है परमधाम की तरफ? आत्मा की सुरता जीव पर विराजमान होकर के जाती है ना। तो जो सुरता है, सुरता मतलब मन की वृत्तियां समझ सकते हैं, ऐसा ही है। तो मन की वृत्तियां एक तरह की ऊर्जा है, इसको हम प्रैक्टिकली अगर साइंटिफिक समझे तो ऊर्जा है, एनर्जी है। ऊर्जा जितनी ज्यादा तरफ फैली होगी उतना कम काम करेगी, और जितना एकत्रित होंगी उतना जल्दी काम होगा, है ना, है कि नहीं? जैसे एक उदाहरण के लिए, जब आप गाड़ी को साफ करना होता है, गंदगी को साफ करना होता है, तो एक होता है बाल्टी से पानी भर करके फेंकना, और एक होता है वो प्रेशर से। जब हम साफ करने के लिए लेके जाते हैं ना, तो वाटर के प्रेशर से साफ करते हैं। दोनों में से जल्दी साफ किससे होता है? प्रेशर से। क्यों? क्योंकि जो पानी एक फैला होता है वो इकट्ठा हो जाती है। एक और उदाहरण में दूं आपको, मैग्नीफायर पता है? वो एक शीशा होता है जिससे छोटी चीज को बड़ा करके देखते हैं। आप लोगों ने बचपन में एक खेल खेला होगा कि आप मैग्नीफायर से ना वो आग को, अ, का, क्या बोलते हैं, कागज को जलाते थे, धूप में सामने रख करके कागज को जलाते थे। ऐसे धूप में रखने पर जलती नहीं है, लेकिन उस मैग्नीफायर के सामने रखने पर जल जाती है। क्यों? क्योंकि वो मैग्नीफायर क्या करता है, उसके रेडियस में जितनी भी किरणें हैं उसको एकत्रित करती हैं, और एकत्रित करके एक बिंदु पर वो ऊर्जा डाल देती हैं, तो वो ताप के रूप में बदल करके अग्नि के रूप में बदलती है और वो आग जल जाती है। इसी तरह से हमारे शरीर के अंदर जो चेतना है वो चेतना विभिन्न रूपों में फैली हुई है। कभी अपने आप को मान रही है कि मैं इस प्रांत की हूं, कभी अपने आप को ये मान रही कि मैं इस वर्ण की हूं, जो मैं पहले ही बता चुका हूं, बहुत लंबी बात नहीं करना चाहूंगा। तो ये जो विभिन्न रूपों में बटी हुई है, इसको सिर्फ एक आत्मभाव में अगर हम स्थित कर दें और उसके बाद हम आंख बंद करेंगे तो हमें शरीर भाव से ऊपर उठने में आसानी होगी। नहीं तो हम जितना भी बैठे रहें, आंख बंद करके एक घंटा क्या, एक दिन पूरे 24 घंटे भी एक आसन में लगा करके बैठे, या फिर तीन तीन दिन तक बैठे रहें, या 300 दिन क्यों ना बैठे रहें, यदि हमारे मन में ये भाव नहीं आया अथवा हम शरीर भाव से ऊपर नहीं उठ पाए तो कुछ फायदा नहीं मिलने वाला है। और शरीर भाव से ऊपर उठे उसके बाद क्या होगा? एक बार क्या हुआ कि राजा जनक ने कहा अष्टावक्र को कि मुझे ब्रह्म ज्ञान चाहिए, आत्मज्ञान चाहिए, और कितने समय में चाहिए? जितने समय में कोई व्यक्ति घोड़े में बैठ करके, घोड़े पर चढ़ करके नीचे उतर सकता है, इतनी देर में मुझे ब्रह्म ज्ञान चाहिए। तो जनक ने कहा मिल जाएगा। अब संभव कैसे है? जनक ने, अ, अष्टावक्र ने कहा मिल जाएगा, लेकिन एक शर्त है। जनक ने पूछा शर्त क्या है? तो अष्टावक्र ने कहा कि तुम्हें अपना मन मुझे देना होगा। जनक ने कहा ठीक है। कहना बहुत सरल है कि मैंने अपना मन दे दिया। हम भी तो कब से कह रहे हैं, जब से हमने होसामाला चौपाई सेवा पूजा में कहते हैं तन मन जीव निछावर किन्हो महामती चरणों लागे, कितनी ही बार कहते हैं, लेकिन जैसे हमने कहा तन मन जीव निछावर किन्हो, क्या हमने किया है अब तक? तन मन जीव तीन की बात करते हैं, हमने तो अभी तन भी नहीं दिया है, मन भी नहीं दिया है, जीव भी नहीं दिया है। अच्छा, तन को देने का मतलब फिर गलत मत निकालना। आज समाज में परिस्थिति क्या है कि समर्पण के नाम पर बहुत सारे ऐसी घटनाएं मैंने देखी है। मैं सिर्फ निजानंद संप्रदाय की बात नहीं कर रहा हूं, पूरे समाज में कि अपने शिष्यों से समर्पण करने की बात करते हैं कि अगर तुम्हें परमात्मा को पाना है तो समर्पण करना पड़ेगा। फिर कहते हैं समर्पण किस चीज का? तो कहते हैं तन मन धन का समर्पण। तो धन किसके लिए? अब जो महात्मा मंच पर बैठ करके कहते हैं कि ये जो धन है, संपत्ति है, सब मोह माया है, इसका त्याग कर दो, और मन ही मन क्या कह रहे होते हैं? मेरे पास, मतलब कि तन मन धन वो मुझे दे दो, मुझे समर्पित कर दो, ये स्वार्थ है। तन मन धन का न्योछावर करना है, समर्पण करना है, वो कैसे? कि हमारे इस तन को हम राज्य की सेवा में लगाएं। ऐसा नहीं कि किसी व्यक्ति के प्रति हम समर्पित हो जाएं। आज समाज में ये विकृति चल पड़ी। मैं विषय से विषयांतर थोड़ा सा इसलिए हो रहा हूं क्योंकि प्रासंगिक है। समाज में ये भ्रांति चल पड़ी है। एक उदाहरण के लिए कि कोई व्यक्ति मंच पर बैठ करके अथवा किसी भी माध्यम से बहुत अच्छी चर्चा कर लेते हैं, बहुत अच्छा बोल लेते हैं, बहुत मीठा बोल लेते हैं, तो हमें क्या लगने लगता है कि राज जी इनके द्वारा बैठ करके करवा रहे हैं। अच्छा, ये अहंकार जो होता है ना, वो दो तरह का होता है। सामान्य जो भोला भाला सुंदर साथी वो इस चीज को नहीं समझ पाता है। अहंकार दो तरह का होता है। एक स्थूल अहंकार कि कोई व्यक्ति बोल देता है, कि मैं सबसे अच्छा चर्चा करता हूं, कोई बोल देता है कि मैं सबसे अच्छा गा लेता हूं, कोई बोल देता है कि मैं सबसे ज्यादा सेवा करता हूं। इस तरह से अनेक अहंकार हो सकते हैं। ये स्थूल अहंकार ये दिखाई पड़ता है। एक अहंकार होता है सूक्ष्म अहंकार, वो ज्यादा घातक होता है। कैसे? कि कहने को तो मैं बोल दूंगा कि सुंदर साथ जी मैं तो आपकी चरणों की धूली हूं, ये कहने के लिए। अब ये मैं इसलिए बोल रहा हूं ताकि सामने वाले को लगे कि मैं विनम्र हूं, ये मेरे विनम्रता का एक अहंकार है। अच्छा, अब मैंने कह दिया कि मैं तो आपकी चरणों की धूली हूं और आपने मान लिया और आपने सामने कह दिया कि हाँ, बस इतना कहना है। उसके बाद पता चलेगा कि मेरे अंदर सच में अहंकार है या जा चुका है, अथवा मेरा जो मेरी जो विनम्रता है वो वास्तविक है अथवा वो दिखावा है। तो समाज में जब हम इस तरह की विनम्रता को देखते हैं अथवा कुछ बातों को देखते हैं तो हम सुंदर साथ जल्दी प्रभावित हो जाते हैं, और विशेष रूप से माताएं बहनें और जल्दी प्रभावित हो जाती हैं क्योंकि वो भावुक होती हैं ज़्यादा। फिर धीरे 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 करके समाज में क्या होता है कि समर्पण करना है। और मैंने कई जगह पर देखा सुना है, कई पत्रिकाओं में मैंने पढ़ा कि कई माताएं क्या करती थी कि किसी गुरु के पास जाती थी और वो कहता था धीरे धीरे कि समर्पित होना है तो घर का घर की जो संपत्ति है वो चोरी चुपके से ले जा करके उसको देना। फिर धीरे धीरे, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा था, मैं यहाँ पर वैसे वाणी की चर्चा करने के लिए बैठा हूँ, लेकिन मिशन तो जागनी का है ना, तो बौद्धिक जागनी भी हमारा एक लक्ष्य है, सामाजिक चेतना होना भी आवश्यक है। तो कई जगह पर यह देखने को आया, एक कोई तांत्रिक सिद्धि करने वाला व्यक्ति था, बाबा था, कुछ समय पहले की, तीन चार साल पहले की घटना है। तो उसने क्या कहा कि तुम्हें अगर परमात्मा को पाना है तो समर्पण करना होगा, और उसने कहा कि तुम्हें तुम्हें तुम अपना शरीर मुझे समर्पित कर दो। वहां से व्यभिचार की शुरुआत होती है, ठीक है। और ऐसा समाज में अब तक बहुत देखने को मिला है। इसीलिए हमारे समाज में जब पांचवें दिन की लीला समाप्त हो रही थी, अभी माताजी ने थोड़ी देर पहले जब मैंने पूछा कि राज जी यहाँ कहाँ पर बैठकर की लीला कर रहे, तो माताजी ने कहा कि सुंदर साथ के हृदय में और वाणी के अंदर। तो सुंदर साथ के हृदय में का मतलब प्रत्येक सुंदर साथ के हृदय में होगा, और वाणी तो सबके सामने है ही। तो हमें समर्पित होने का तात्पर्य ये है कि यदि हमें समर्पण करना है तो हम अपने शरीर को सेवा में लगाएं, जागनी के मिशन में लगाएं। जैसे उदाहरण के लिए कि यहाँ जितने सारे सुंदर साथ बैठे इस कार्यक्रम को संचालित करने में, टेंट बांधने में तो शरीर की सेवा की जरूरत पड़ी होगी। सुबह या अब तक जितने सुंदर साथ आए होंगे उनको भोजन कराने के लिए भी शरीर की जरूरत पड़ी होगी। मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ तो शरीर से बैठा हुआ हूँ, मेरे मुख से जो शब्द उच्चारित हो रहे तो शरीर ही साथ दे रहा है ना। अगर गला शरीर का अंग है, यदि गला खराब हो जाए तो नहीं बोला जा सकता। तो हमारे शरीर को इस तरह से धनी की सेवा में लगाना ये एक समर्पण हो गया। चितवनी में जब हम बैठे तो शरीर में जो तकलीफ हो रही है, जो भी बाधाएं आ रही है, उसको सहन करना वो शरीर का समर्पण होगा। श्री देवचंद्र जी जब अपनी जागृति के लिए, जब उनको उनके पास ब्रह्म ज्ञान नहीं था तो भागवत को ही वो सब कुछ समझते थे, लेकिन उसको सुनने के लिए उनका शरीर कितना भी बीमार रहा हो, लेकिन वो गए कि चाहे कुछ भी हो जाए, जब तक मैं अपनी आत्मा को आहार नहीं दूंगा तब तक शरीर के लिए भी आहार नहीं दूंगा। ये शरीर का समर्पण है। ऐसा नहीं कि किसी व्यक्ति की कुछ बातें पसंद आ गई और हम उसको अपना शरीर समर्पित करने लग गए, ये बिल्कुल ही भ्रांतिमूलक बात है। न वाणी ये सिखाती है, न बीतक ये सिखाती है। कोई कितना भी महान क्यों न लगे आपको, लेकिन इस संसार में कोई भी एक अक्षरातीत के अलावा पूर्ण रूप से निर्विकार नहीं होता है। पूर्ण होने की शोभा और किसी को भी प्राप्त नहीं है। राज्य कहलाने की शोभा राज्य के अलावा और किसी को भी प्राप्त नहीं है। इसलिए जो जागनी का ब्रह्मांड चल रहा है, हम सुहागिन कहलाती हैं ब्रह्म सृष्टियां, और यदि हमने राज्य के अतिरिक्त, मूल स्वरूप श्री राज्य के अतिरिक्त और आवेश स्वरूप जो दो तन हैं, श्री देवचंद्र जी और श्री जी, उन दो तनों के अतिरिक्त अगर किसी को भी इस तरह से समर्पण करते हैं, ऐसा भाव लेते हैं, तो हम फिर सुहागिन नहीं कहलाएंगे। क्योंकि जो अंगना कहला करके अपने पति के अतिरिक्त किसी और को पति समझ करके अथवा मान करके समर्पित करते, उसको अंगना नहीं कहा जाता। उसको क्या कहा जाता है आप सब जानते हैं, समाज में प्रचलित है। मेरी बातें हो सकता है किसी को कड़वी लगे, लेकिन चूंकि अभियान हमारा जगाने का है, कोई व्यक्ति सो रहा हो और उसको झकझोरेंगे, उसको हिलाएंगे कि उठ जा, तो बुरा लगेगा, लेकिन कर्तव्य का तो पालन करना ही होगा। इसीलिए कोई भी सुंदर साथ इस भ्रम में ना पड़े। इस जागनी के ब्रह्मांड में हमें समर्पण केवल मूल स्वरूप पर करना है। और रही बात, ये तो मैंने तन के समर्पण की बात बताई, मन और धन के समर्पण की यदि बात करें तो धन का समर्पण कहाँ होना चाहिए? राज्य की सेवा में। राज्य की सेवा का मतलब अभी क्या होता है, मैं बुराई या निंदा नहीं करना चाहता, लेकिन हमारे समाज में अधिक से अधिक धन कहाँ पर लगता है? और विशेष रूप से गुजरात में सुंदर साथ ज्यादा भावुक हैं। क्यों, कैसे भावुक हैं कि ये जो धन है महाराज जी के लिए, सेवा के लिए नहीं कहते, राज्य के लिए नहीं कहते, कहते महाराज जी कुछ खा लें, महाराज जी कुछ पहन लें, महाराज जी इसका प्रयोग कर लें। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारा जो धन है, हमने जो कमाया है, वह धन जागनी के लिए, सुंदर साथ की सेवा के लिए प्रयुक्त होना चाहिए। और आज समाज में मैं, मुझे बहुत खुशी होती है, बहुत सारे ऐसे सुंदर साथ हैं जिनके मन में ये भावना है कि वो चाहे तो करोड़ों रुपए की महंगे महंगी चीजें खरीद करके भी भेंट दे सकते हैं, लेकिन उनके मन में यह भावना है कि जो काम एक लाख रुपए में हो सकता है उसके लिए करोड़ क्यों लगाएं, जो काम सौ रुपए की चीज से हो सकती है उसके लिए हजार रुपए क्यों लगाएं, बाकी जो नौ सौ रुपए है उसका हम साहित्य खरीद सकते हैं। जैसे इस jagni yatra के लिए हम निकले हैं, ठीक है, मैं एक सिर्फ उदाहरण देने के लिए बता रहा हूं। हमने एक छोटी सी पुस्तिका छापी है, चौबीस पेज की किताब है, बोध मंजरी का संक्षिप्त रूप चौबीस पेज की है। उसको छापने में लगभग चार रुपए का खर्च होता है। अगर वो चार रुपए की किताब पढ़ करके वास्तव में किसी के अंदर जिज्ञासा हुई और कोई वाणी तक पहुंचा, तो सोचिए कि सौ रुपए में पच्चीस लोगों की जागनी होगी। और अगर आप पच्चीस रुपए की, अगर आप सौ रुपए किसी को खाने के लिए देंगे तो क्या होगा, एक पेट भी नहीं खा पाएगा। जापान के लोगों में एक कहावत बहुत ही प्रचलित है, कहते हैं कि तुम किसी को मछली पकड़ करके मत दो, तुम उसको सिखाओ कि मछली कैसे पकड़ी जाती है। मैं मांसाहार को प्रमोट नहीं कर रहा हूं, इसका भाव क्या है कि बुद्धि देने की बात की जा रही है, ज्ञान विजडम देने की बात की जा रही है। तो इस जागनी के ब्रह्मांड में तन मन धन से सेवा करने का तात्पर्य यह है कि <clears throat> सुंदर साथ अपने तन को जागनी के लिए, वाणी के प्रचार प्रसार के लिए लगाएं, जागनी के विस्तार के लिए, इस मिशन में आगे बढ़ने के लिए इस शरीर को जो जो भी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, जैसे हो सकता है कि कल हम आए तो हम एसी गाड़ी में आए, है ना, लेकिन ये भी हो सकता है कि हमें कई बार जागने के लिए ऑटो में यात्रा करनी पड़े, हो सकता है कि दो दो चार चार किलोमीटर पैदल भी चलना पड़े। अगर मैं ये डिमांड करने लग जाऊं कि एसी गाड़ी होगी तो मैं आऊंगा, नहीं तो नहीं आऊंगा, फिर तो ये जागने, ये सेवा नहीं हुई। फिर ये तो क्या हो गया कि दुनिया समझती है कि मैं सेवा कर रहा हूं, इस वजह से दुनिया मेरी सेवा कर रही है, तो वो सेवा करवाने के लिए मैं जागने के नाम पर, जैसे दुनिया के लिए तो हम कहते हैं कि गोविंद के गुण गाय के तापर मांगत दान, वो गोविंद का गुण गा रहे हैं, हम राज्य का गुण गा रहे हैं। तो जागने के लिए जो भी कठिनाइयों का सहन करना पड़े उसको हम सहन करें, वो तन की सेवा है। मन की सेवा का मतलब क्या है कि तन को सेवा करने में मन लगाना पड़ता है। यदि मन में इच्छा नहीं होगी कि हमें सेवा करनी है तो मन बहाना करेगा कि नहीं, इतनी तो गर्मी हो रही है, कौन जाए, ठीक है, शरीर में दर्द हो रहा है, कौन बैठे, अरे इतना दूर पड़ता है, कैसे जाएं, ठीक है, अभी तो सोने का मन कर रहा है, तो हमारे खाना खा करके सोने का समय है, कौन चर्चा सुनने जाए अथवा सुनाने जाए, मन ऐसा कहेगा। तो मन को नियंत्रित करके अथवा मन को हम नियंत्रित करें, मन की सेवा है। इसी तरह से जब हम धन की सेवा करेंगे तब भी मन ही काम आएगा। मन ये भी कह सकता है कि तुमने साल भर कम परिश्रम करके कमाया है, तुम इनको क्यों दे रहे हो। लेकिन हम मन को समझाएं कि हम किसी के व्यक्तिगत सेवा के लिए नहीं दे रहे हैं, हमने जो धन कमाया है उसमें समाज का भी एक अधिकार है, क्योंकि हम समाज में रह करके ही कमाते हैं ना। आप में से कोई भी व्यक्ति जंगल में जाके नहीं कमा सकता, एक भी व्यक्ति नहीं कमा सकता, मैं गारंटी देके कह सकता हूं।
जंगल कमाने का जरिया हो सकता है, लेकिन जंगल में आप लकड़ी भी लेके आएंगे, चंदन भी लेके आएंगे, बेचना आपको समाज में ही है। तो समाज आपके धन कमाने का एक जरिया है, तो समाज के प्रति आपका एक कर्तव्य है पहला। और दूसरा, ये तो सामाजिक भाव से, आत्मिक भाव से, चूंकि हमने भी तो ये वादा किया है ना कि अगर तू भूली है तो मैं तुझे जगाऊंगी। अब इस जगाने के लिए हम ज्ञान दृष्टि से तो कुछ कर नहीं सकते, तो जो कर रहे हैं उनके करने में यदि आर्थिक परेशानी आ रही है, फाइनेंशियल कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो उसके समाधान के लिए हमने जो धन कमाया उसका कुछ हिस्सा हम सेवा में दें, किसी के व्यक्तिगत उपयोग के लिए नहीं। ऐसा नहीं कि हम किसी जगह पे मंदिर में लाखों का टायल लगाने के लिए दे रहे हैं, ठीक है, सोना चांदी हीरा जड़ने के लिए दे रहे हैं, ऐसा नहीं। जागनी अभी छठे दिन की लीला में ज्ञान से ही संभव है, किसी तरह की महंगी महंगी दीवालों से संभव नहीं है। और अगर दीवार बनानी है तो फिर वैसी जगह की दीवार बनाई जाए जहां से ज्ञान का प्रचार हो, जैसे ज्ञान केंद्र हो गया, ज्ञानपीठ हो गई, अथवा कोई ऐसी संस्था, चाहे पुस्तकालय हो गया ज्ञान के प्रचार प्रसार के लिए, सत्संग हॉल हो गया, तो इन सब के लिए हम तन मन धन की सेवा करें। यही जागनी के ब्रह्मांड में हमारे तरफ से राज्य के प्रति हमारा समर्पण होगा। तो हम सब सुंदर साथ के लिए, जैसा कि मैंने स्पष्ट रूप से कहा कि इस जागनी के ब्रह्मांड में हमारा कर्तव्य क्या है, हमें अधिकार कौन सा मिला है, उन अधिकारों की प्राप्ति में बाधाएं क्या क्या हैं, समस्या क्या क्या है और उनको समाधान करने का मार्ग क्या है। अब आने वाले समय में भी शाम को भी चर्चा होगी, पूज्य स्वामी जी भी कुछ समय में आकर के चर्चा करेंगे। और इसके बाद भी सभी सुंदर साथ को बस दो मिनट लेकर के मैं कहूँगा कि श्री प्राणनाथ ज्ञानपीठ का एक फेसबुक पेज है और SPJIN के नाम से यूट्यूब है। वैसे अनेक यूट्यूब है, यहाँ पर साहित्य के स्टोर में या साहित्य का जो लगा हुआ है स्टॉल, वहाँ जा कर के आप पता कर सकते हैं। तो आप यहाँ हर सौ दिन के कार्यक्रम में तो आप नहीं चल पाएंगे, लेकिन जहाँ जहाँ जो जो भी कार्यक्रम होगी वो सब आप घर में बैठे बैठे लाइव सुन पाएंगे। तो उसके लिए और आप तक तो पहुंच ही जाएगी, लेकिन आपसे जुड़े हुए कितने सुंदर साथ होंगे उन तक पहुंचाने के लिए बस आपको थोड़ी सी सेवा करनी है। जागनी के क्षेत्र में सब लोग अपना अपना योगदान कर सकते हैं। मैं चर्चा कर रहा हूं तो आप दो चार सौ लोग सुन रहे हैं, लेकिन आप एक दो जगह पर शेयर करेंगे तो हो सकता है कि हजारों लोग सुने। आपके फेसबुक में हजारों लोग हो सकते हैं, आपके व्हाट्सएप में सैकड़ों लोग हो सकते हैं। तो आप कम से कम इस चर्चा के लिंक को, इस कार्यक्रम के लिंक को अपने सुंदर साथ में या अपने आसपास के जितने लोग हैं उनमें शेयर करें। और जो भी सुंदर साथ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मुझे सुन रहे हैं, हम जहां जहां भी आने वाले हैं आगे के कार्यक्रम को लेकर के, हम व्हाट्सएप ने में हमने ग्रुप बनाया है सौ दिवसीय jagni yatra के नाम से। तीन अलग अलग ग्रुप हैं। ये खुशी की बात है कि डेढ़ हजार के आसपास लोग उस ग्रुप में जुड़ चुके हैं, अलग अलग ग्रुप में।
हाँ, आप सबसे मैं यही कहूँगा कि हम जहाँ जहाँ भी आने वाले हैं, मैं उस जगह की लोकेशन और स्थान का नाम शेयर कर दूंगा, सुंदर साथ का पता शेयर कर दूंगा। तो उस पते पर आपके जानने वाले जितने लोग होंगे उन सबको आप फ़ोन करके, मैसेज करके बताएं कि फलाने जगह पे प्रोग्राम लगने जा रहा है, आप जा कर के उसका लाभ अवश्य लें। और ये 100 दिवसीय jagni yatra में भले ही एक एक दिन का कार्यक्रम हो रहा है, लेकिन ये तो बीज डालने का काम है और ये बीज कुछ समय के बाद में, साल दो साल के बाद में किस तरह से फलीभूत होगा ये राज्य की मेहर से हमें पता चलेगा। बस इतना ही कहते हुए आप सब सुंदर साथ की सेवा की अपेक्षा रखते हुए, योगदान की अपेक्षा रखते हुए मैं अपनी शब्दों को यहीं विराम देता हूँ। सब सुंदर साथ मिलकर के चौपाई दोहराएंगे। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की। ab jaag dekho sukh jagni,
ab jaag dekho sukh jagni,
ए सुख सुहागिन जोग,
ए सुख सुहागिन जोग।
तीन लीला चौथी घर की,
तीन लीला चौथी घर की।
इन चारों को या में भोग।